Aadhar card पर mobile number लिंक कराने के बाद उसी mobile number को aadhar card से वेरीफाई भी कराना होता है। अगर आपका aadhar card पर जो mobile number आपने रजिस्टर्ड कराया है वो mobile number रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसके बाद में उसी mobile number को उसी aadhar card से वेरीफाई भी कराना होता है। तो बिना आधार सेंटर जाए हम घर बैठे मोबाइल से ही किस तरीके से aadhar card और mobile number को किस तरीके से वेरीफाई करेंगे, तो आज की वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप करके समझाने वाले हैं और वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को फुल लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहां पर आने के बाद ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे तो यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा verify email slash mobile number. आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो ये वेबसाइट थोड़ी यहाँ पर लोडिंग लेगा, क्योंकि ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक चल रहा है। सभी अपने नंबर mobile number लिंक कराएं तो सभी यहाँ पर वेरीफाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ देर की लोडिंग ले सकता है। तो ये इसे लोडिंग लेने देते हैं। तो आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट ये भी रहती है कि आप अगर इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद में आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको एंटर आधार नंबर पर आपको अपना aadhar card नंबर डाल देना है और जो अपने aadhar card से आपने अपना mobile number लिंक कराया है वो mobile number यहाँ पर आपको डाल देना है। नीचे आपको यहाँ पर एंटर कैप्चा में आपको सेम ऊपर जो कैप्चा लिखा रहेगा वही कैप्चा नेम सेम यहाँ पर आपको डाल देना है। डालने के बाद नीचे आपको सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आप ओटीपी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके mobile number पर जो आपने अपने aadhar card से mobile number रजिस्टर्ड कराया था उस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे आप यहाँ पर ओटीपी डालेंगे उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मेरे पास ओटीपी आ चुका है, तो ओटीपी यहाँ पर मैं डाल लेता हूँ। उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो को जरा सा भी स्किप मत करना, क्योंकि जरा सा भी वीडियो को आपने स्किप कर दिया तो आप इसका पूरा प्रोसेस नहीं समझ पाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास जो ओटीपी आया था वो मैंने यहाँ पर फिल कर लिया है। अब यहाँ पर मैं सबमिट बटन पर क्लिक करूँगा। जैसे यहाँ पर मैं सबमिट बटन पर क्लिक करूँगा तो उसके बाद में यहाँ पर जो मेरी रिक्वेस्ट है वो ले ली जाएगी। यूआईडी की तरफ से आधार जो सेंटर होता है यहाँ पर लिखकर आ चुका है कि entered mobile number has been successful verified. यहाँ पर आपका mobile number है आपके aadhar card से वेरीफाइड हो चुका है, वेरीफाई कर चुके हैं। तो चलिए दोस्तों अब बैक चलते हैं। बैक चलने के बाद हम यहाँ पर फिर से आकर चेक करेंगे कि हमारा aadhar card नंबर जो मैंने लिंक कराया है वो अभी वेरीफाई हुआ है या नहीं। तो उसके लिए हम फिर वापस इसी पेज पर आ जाएंगे, ऊपर के लिए स्क्रॉल अप करेंगे और स्क्रॉल अप करने के बाद उसी वाले ऑप्शन पर फिर से जाएंगे, verify slash verify email slash mobile number वाले ऑप्शन पर जाएंगे। तो यहाँ पर हम verify email slash mobile number वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आ चुके हैं और इस पर यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमें सेम वही प्रोसेस फिर से दोबारा करना है। ऊपर हमें अपना aadhar card नंबर डालना है, नीचे भी हमें अपना mobile number डालना है जो हमने aadhar card पर mobile number लिंक कराया था।
वही सेम mobile number यहाँ पर हमें फिर से डालना है और नीचे यहाँ पर कैप्चा डालेंगे, उसके बाद में सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। देखेंगे कि यहाँ पर मेरा जो mobile number हमने अभी वेरीफाई किया है वो वेरीफाई हुआ है या नहीं। तो चलिए दोस्तों उसे हम डाल के यहाँ पर चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमने सेंड ओटीपी पर क्लिक किया तो यहाँ पर लिखकर आ चुका है कि the mobile number has been entered already. हमारे रिकॉर्ड में ये mobile number ऑलरेडी पहले से ही वेरीफाइड हो चुका है। तो इस तरीके से घर बैठे मोबाइल से ही हम अपने aadhar card और mobile number को वेरीफाई कर सकते हैं। बहुत।